सोमवावर को प्रधानमंत्री नरींद्र मोदी महराष्ट के चंदरपुर में थे जहां अपनी सारवजनिक रैली के दौरान प्रधानमंत्री ने विपक्ष पर तीखे हमले किये पीम नरिंद्र मोदी ने कॉंग्रेस की तुलना करेले से की और कहा कि करेला कभी भी घी या चीनी मिलाने पर भी मीठा नहीं हो सकता अपने कू कर्मों के कारण आज कॉंग्रेस पार्टी देश के अंदर जन समर्थन खो चुकी है प्रधान मंतरी ने आगे कहा कि कॉंग्रेस द्वारा जारी घोशना पत्र में मुस्लिम लीग की भाषा लिखी गई है उनके सांसत भारत के एक और विभाजन की बात कर रहे हैं और कॉंग्रेस नकली सिवसेना वाले उनी लोगों को महरात्य में लाकर उनसे रेली करवाते हैं हमारे यहां मराठी में एक कहावत होती है कडू कार ले तुपा तल ले साखरेत गोल ले तरी कडूते कडूरूच याने यह कडवे करेले को गी में तले या सक्कर में घोले हैं वो फिर भी कडवा कही कडवा ही रहता है कि ये कहावत कांग्रेस पर सटीक लागू होती है होती है झालिग नहीं होती है कि इसलिए अब कॉंग्रेस खूल कर बाटों और राज करों के खेल पर उतर आई है कि कॉंग्रेस ने अपना जो गोशना पत्र निकाला है उसमें भी मुस्लिम लीग की भाशा लिखी गई है क्या है यह आपको मंजूर है कि देश शुकार करेगा इनके सांसर भारत के एक और विबाइदन की बात कर रहे हैं इंडिय अलाइस के लोग दख्षीन भारत को अलग करने की दमकी दे रहे हैं इंडिय अलाइस में सामेल बीम के पार्टी सनातन को डेंगू मेलेरिया कहकर उसके खात्वे की बात करती है और कॉंग्रेस नकली सिवसेना वाले उनी लोगों को महरत में लाकर उनसे रेली करवाते हैं अभी दो-तीन दिन पहले ही कॉंग्रेस के राष्टी अब्जेक्शन ने एक और बयान दिया है उन्होंने कहा है कि मोदी डेश में जहां जाता है दूसरे राजों में जाकर जाकर के वहां कश्मीर और आर्टिकल 370 की बाते क्यों करता है आप मुझे बताइए का यह कॉंग्रेस की विभाजनकारी सोच है अग नहीं है कश्मीर हमारा है नहीं है पूरे हिंदुस्तान का है नहीं है हमारा सिर्ताज है नहीं है क्या कश्मीर के लिए यह भाष्ण हमें मंजूर है जब ठत्रपती सिवाज इमाराद ने की आथा तब उन्हों ने क्या कहा था कि दिल्ली में जो हो उसे मेरा क्या बाहस्ता क्या कवիमेरी सवाजनकारी काता है है कि या लोग माने तिल्ए कभी सोच सकते से कि पंजाम में जलिया वाला बाघ्ठ्य कांड हो तो उसे मारा सका क्या वास्ता कभी नहीं सोच सकते हैं जब कश्मीर आतन की आग में जुलत रहा था कश्मीर पंडितों के घर जलाए जा रहे थे तब स्वर्गी यह बादा साथ ठाकरे खुड़ कर कॉंग्रेस के खिलाप आये थे तब बादा साथ ठाकरे जी ने नहीं सोचा कि कश्मीर में आग लगी है तो उससे मारास्ट वालों का क्या वास्ता मुझे खुची है कि हमारे एकनाज सिंदे जी और उनकी पार्टी बादा साथ के विचारों को पूरी मजबूति से आगे बढ़ा रही है